अस्सलाम वालेकुम। आज के लेक्चर में हम देखने जा रहे हैं कि var, let और कांस्टेंट जो तीन वेरिएबल्स यूज़ होते हैं javascript में, इनमें क्या डिफरेंस है। और हम वेरिएबल्स पे बात कर रहे थे, आज हम इन तीनों का डिफरेंस देख रहे हैं जो तीन वेरिएबल्स यूज़ हो रहे हैं, var, let और कांस्टेंट। ठीक है, मैंने तीन जो डिफरेंस हैं वो मैंने मेनली आपके सामने लिख चुका हूँ। मैं var जो आपके पास वेरिएबल है इसको आप रीडिक्लेयर भी कर सकते हैं और रीअसाइन भी कर सकते हैं। ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है कि var को आप रीडिक्लेयर भी कर सकते हैं और दूसरी बात रीअसाइन, उसको आप वैल्यू दोबारा उसको रीअसाइन कर सकते हैं। जो let variable है इसको आप रीडिक्लेयर नहीं कर सकते, you can not re you can not redeclare. ठीक है, मैं let की बात कर रहा हूँ। ठीक है, let को आप रीडिक्लेयर नहीं कर सकते लेकिन री वैल्यू रीअसाइन कर सकते हैं। ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। और जो तीसरा कांस्टेंट है उसको आप ना तो रीडिक्लेयर कर सकते हैं और ना ही उसको आप कोई वैल्यू रीअसाइन कर सकते हैं। ठीक है, सो इन तीनों में बेसिक डिफरेंस है वो यही है। ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूं एक दफा, var को आप रीडिक्लेयर भी करेंगे आराम से और रीअसाइन भी करेंगे। ठीक है, let को आप रीअसाइन कर सकते हैं लेकिन रीडिक्लेयर नहीं कर सकते। और इस तरह कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट जैसे नाम से इन्होंने इसलिए इसको नाम दिया कि ये फिर इसको आप कभी चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, ना ही आप इसको रीडिक्लेयर कर सकते हैं और ना ही इसको आप रीअसाइन कर सकते हैं। ठीक है, दूसरी बात हम इस पे आगे नेक्स्ट वीडियो में बात भी करेंगे कि जो var वेरिएबल है उसका फंक्शन स्कोप है। ठीक है, आपने ये इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है। और जो let और कांस्टेंट है उनका ब्लॉक स्कोप है। ठीक है, और let और कांस्टेंट आपके पास जो ES6 version है उस पर इंट्रोड्यूस हुई हैं। ठीक है, ECMAScript 6 में आए हैं ये दो वेरिएबल्स, let और const। ES6 से पहले सिर्फ var वेरिएबल यूज होता था। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट आपने इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने ये बात जो है अपने माइंड में रखनी है। ठीक है, कि उससे पहले आपके पास var का जो है सिर्फ फंक्शन स्कोप था और let और कांस्टेंट का ब्लॉक स्कोप है, और ये let और कांस्टेंट ES6 में इंट्रोड्यूस हुई हैं। आगे बात जो मैं आपको पहले बता चुका हूं कि कांस्टेंट वेरिएबल को आपने वहां पे यूज करना है, ठीक है, जहां पे आप जो वैल्यू आप पूरी कोडिंग में सिर्फ एक दफा आप उसको डिफाइन करना चाहते हैं। ठीक है, क्योंकि आपने उस वैल्यू को को const वेरिएबल असाइन करना है जो आपकी फिर बाद में आप पूरे कोड में वो आपकी वैल्यू चेंज नहीं होगी। ठीक है, इसलिए ये कांस्टेंट वेरिएबल यूज करते हैं।
और var को भी आपने केयरफुली यूज़ करना है, क्योंकि इस, इसको आप रीअसाइन भी कर सकते हैं और रीडिक्लेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो कुछ बातें थी जो आपने <clears throat> इन तीनों का डिफरेंस था और इनको आपने जो असाइन करते हुए आपने याद रखनी थी। अब चलते हैं कोडिंग पार्ट की तरफ, ठीक है। मैं आपको अब कोडिंग पार्ट पे ले आता हूँ और यहाँ पे मैंने कोडिंग की है आपके सामने, <coughs> सॉरी। और ये देखें, मैं पहले अब इसको कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। कमेंट का मैंने आपको शॉर्टकट हमेशा बताया कि कंट्रोल के सिलेक्ट करके कंट्रोल के और सी करना है आपने, तो वो आपके पास कमेंट हो जाएगा, कंट्रोल के और सी, ठीक है। अब ये देखें, अब हम, ठीक है, अब यहाँ पे आपके पास हम इसको नीचे आके देख लेते हैं। अब ये देखें, यहाँ पे मैंने क्या किया, मैं इसके लिए आपको थोड़ा सा इसको एडजस्ट करता हूँ, ठीक है। अब ये देखें मैंने क्या किया है, ठीक है, मैंने var वेरिएबल पहले <clears throat> रीड डिक्लेयर भी किया और उसको वैल्यू भी असाइन कर दी है, ठीक है। It is a first value assign to var variable, यहाँ पे मैंने फर्स्ट लाइन में ये किया है। सेकंड में मैं फिर इसको रीडिक्लेयर कर रहा हूँ और रीअसाइन भी कर रहा हूँ, ठीक है। और थर्ड में मैं इसको क्या कर रहा हूँ, मैं इसको रीअसाइन कर रहा हूँ वेरिएबल वैल्यू, ठीक है। ये देखिए, ये मैं इसको मैं रीअसाइन वैल्यू की है मैंने, it is a third value. So अब आपके पास जो प्रिंट क्या होगी, ये देखिए third value assign to var variable, जो मैंने लास्ट में सबसे लास्ट में जो मैं वैल्यू असाइन की है वो यहाँ पे आपके पास शो होगी। ये बात जब वेरिएबल्स का मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा था तब ये मैंने आपको बात बताई थी, ठीक है, कि जो आप सबसे लास्ट पे वैल्यू होगी वो आपके पास इस केस में वो शो होगी, ठीक है, var के केस में। अब अगर सपोज <clears throat> इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ। सो अब ये देखें, अब यहाँ पे आपके पास क्या शो हो रहा है, it is a second value assign to var variable, ठीक है, जो हम बाद में उसको असाइन कर रहे हैं वो आ रहा है आपके पास, ठीक है। तो ये आपने var के ख्याल केस में ये आपने ये बात याद रखनी है, ये रीडिक्लेयर भी हो सकता है और रीअसाइन भी हो सकता है, ठीक है। अब आ, ठीक है, ये सिंपली मैं इसको प्रिंट कर रहा हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट ए से। और ये बात आपको मैं बता चुका हूँ कि लेट और कांस्टेंट ई सिक्स में आए हैं। अब लेट की बात, अब लेट की बारी आ जाती है। लेट के केस में क्या है, आप इसको रीडिक्लेयर नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने ये कमेंट किया, मैंने इसको रीडिक्लेयर किया हुआ है, लेकिन मैंने कमेंट किया जानबूझ के, ठीक है, लेकिन मैंने इसको रीअसाइन किया है, ठीक है, आप इसको रीअसाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने इसको value assign to second value, आप इसको लिख देंगे Second value assign to let variable. So जो बाद में मैं असाइन कर रहा हूँ ये यहाँ पे प्रिंट हो रही है। ये देखिए second value assign to the let variable, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिख सकता हूँ तो ये आपके पास, अ, यहाँ पे <clears throat> शो होगी, ठीक है, एक्स वाई जेड मीन जो मैं यहाँ बाद में कर रहा हूँ वो आप इसको हम लेट को हम रीअसाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर सपोज मैं यहाँ पे ये इसको मैं कमेंट हटाऊंगा तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, सारा गायब कोड यहाँ पे गायब हो जाएगा क्योंकि मिस्टेक आ जाएगी। अब अगर मैं, अगर मैं इसको देखना चाहता हूँ कि मिस्टेक कहाँ पे है, मैं इंस्पेक्ट करूँगा, ठीक है। ये मैं गूगल कंसोल आपको आगे जाके पढ़ाऊंगा, ठीक है। मैं यहाँ पे कंसोल पे जाऊंगा और कंसोल पे जाऊंगा, ठीक है, B has already been declared. जी देखें मैंने बी को दोबारा डिक्लेयर किया है, यहाँ पे मैं एक दफ़ा डिक्लेयर कर चुका था, बी को मैं दोबारा डिक्लेयर कर रहा हूँ। सो इसने मुझे यहाँ पे एरर दे दी है कि B has already been declared, ठीक है। इसलिए जब मैं इसको कमेंट कर रहा हूँ, उसको मैं जब इसकी डिक्लेरेशन ख़त्म कर रहा हूँ, सो यहाँ से ये आपके पास जो एरर है वो ख़त्म हो जाएगा और दोबारा से कोड आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया लेट के केस में। अब तीसरा आपके पास है कांस्टेंट। कांस्टेंट को क्या है कि कांस्टेंट को आप ना तो आप उसको रीडिक्लेयर कर सकते हैं और ना ही आप उसको कोई वैल्यू असाइन कर सकते हैं। आपने एक दफ़ा जो उसके वैल्यू असाइन कर दी for the whole code, for the whole program, वही वैल्यू आपके पास रहेगी, ठीक है। अब अगर यहाँ पे मैं दोबारा से मैं इसको डिक्लेयर करता हूँ सी को, कांस्टेंट सी को, देखें यहाँ पे कोड गायब हो गया। मैं इंस्पेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं कंसोल पे जा रहा हूँ, क्या कह रहा है, C has already been declared, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, <clears throat> देखें इसको, अच्छा इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ अगर सपोज, तो यहाँ पे आप क्या है, assignment to constant uncaught assignment to constant variable, ठीक है, कि आप उसको दोबारा से कोई वैल्यू असाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये आपके पास, इसलिए आपके पास आ, जो है वो प्रॉब्लम आएगी। देखें अब बी भी आ रहा है लेकिन जो आपके पास सी वाला पोर्शन है वो यहाँ पे गायब है, ठीक है। तो ये इन तीनों जो वेरिएबल्स हैं इन तीनों में यही डिफरेंस है कि आप <clears throat> एक को आप वेरिएबल को आप असाइन रीडिक्लेयर और रीअसाइन कर सकते हैं, लेट को आप रीडिक्लेयर नहीं कर सकते लेकिन रीअसाइन कर सकते हैं, और जो आपके पास कांस्टेंट वेरिएबल है उसको आप ना तो रीडिक्लेयर कर सकते हैं और ना आप रीअसाइन कर सकते हैं। होपफुली आपको <clears throat> आज का लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लग रहा है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बाकी दोस्तों के साथ भी ये प्लेलिस्ट शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।